नमस्कार, मैं मोहित कुमार और आप देख रहे हैं पंजाब केसरी टीवी हरियाणा। मैं इस वक्त गुरुग्राम के जोन हॉल में हो रहे गीता महोत्सव में हूं, जो कि 3 दिवसीय गीता महोत्सव रखा गया है। बताना चाहूंगा कि इस जगह पर जो है हरियाणा की संस्कृति से जुड़े कार्यक्रम और हरियाणा के जो गीता महोत्सव के अंदर जिला स्तरीय कार्यक्रम आज यहाँ गुरुग्राम जिले में किए जा रहे हैं, जहाँ पर जो नए नए स्टार्टअप हैं उनकी भी तस्वीरें हैं, वो भी हम आपको दिखाएंगे किस तरीके से नए नए स्टार्टअप्स हैं। ई व्हीकल की बात करें या फिर मसालों के उद्योगों की बात करें, नए नए जो उद्योग हैं उन सभी को लेकर के यहाँ पर जो है स्टॉल लगाई गई हैं। और एक हरियाणा की जो कलाकृति है, एक संस्कृति है, उसको भी जो है प्रदर्शनी यहाँ लगाई गई है, दिखाया जा रहा है। खूबसूरत खूबसूरत नृत्य और सुंदर मनमोहक संगीत के साथ लोगों का इस महोत्सव में स्वागत किया जा रहा है। अंदर की तस्वीरें हम आपको दिखाने की कोशिश करेंगे और दिखाएंगे कि किस तरीके से जो है पूरा यहाँ पर हम उनसे भी बात करने की कोशिश करते हैं, हम बात करने की कोशिश करते हैं कि आखिर कहाँ से लोग आए हैं और किस तरीके से जो है कितनी तैयारियां ऐसे महोत्सव को लेकर करते हैं और कैसा महसूस करते हैं ऐसे महोत्सव में शरीक होकर उसका हिस्सा बनकर। नाम बताइए जी अपना।
पंडित जी बोल, नाम बता। सुखबीर है, सुखबीर है जी, पलवल से।
सुखबीर जी, कहाँ से आए हैं आप लोग? पलवल से। गीता महोत्सव में शरीक होने के बाद, उसका हिस्सा बनने के बाद कैसा महसूस करते हैं?
बहुत अच्छी बात है जी, बहुत बढ़िया लग रहा है।
किस किस प्रकार के संगीत यहाँ आप जब लोग यहाँ गीता महोत्सव में पहुँचते हैं तो किस किस प्रकार के संगीतों से स्वागत किया जाता है? कोई स्पेशलिटी बताइए अपनी।
देखो जी, हमारा तो अपना कला का यूँ ही है नगाड़ा पार्टी, और इसी से हम स्वागत करते हैं।
हाँ जी। अच्छा,
जो भी welcome अफसर आते हैं उनकी welcome करते हैं।
तो कितने प्रकार के अलग अलग संगीत हैं यहाँ या गाने हैं?
वो संगीत अंदर है जी, आप अंदर जाकर देखो बात।
तो ये जो ताल है जो बजाते हैं आप लोग, इसकी भी अलग अलग ताल होंगी, कितने प्रकार की, कुछ बताएंगे कुछ?
हाँ जी, इसकी भी अलग अलग, इसके 2-3 प्रकार की है।
ये डंका से नगाड़ा बजाया जाता है और बाकी झांझ है, झांझों से जो है इसकी ताल बजाई जाती है, उसी के हिसाब से नगाड़ा बजाया जाता है।
जी जी, धन्यवाद। तो ये था गीता महोत्सव के 3 दिवसीय जो कार्यक्रम यहाँ हो रहा है, उसका स्वागत जो है लोगों का यहाँ नगाड़े और ढोल बजाकर किया जाता है। और अब शुरुआत जो है हम कर देते हैं कि कर आपको दिखाएंगे कि किस तरीके की जो स्टार्टअप और जो उद्योगों को लेकर के यहाँ पर प्रदर्शनियाँ लगाई गई हैं, उन प्रदर्शनियों की सीधी लाइव तस्वीरें हमारे माध्यम से आपको दिखाई जाएंगी। मैं तमाम दिखाना चाहूँगा आपको कि किस तरीके से जो है हर स्वतंत्रता सेनानी से लेकर हरियाणा की अचीवमेंट, हरियाणा की खासियत, खूबियाँ जो है यहाँ दर्शाई गई हैं प्रदर्शनी के अंदर। और बताना चाहूँगा कि गुरुग्राम जिला प्रशासन और गुरुग्राम जिला प्रशासन से जुड़े लोग भी यहाँ मौजूद हैं, जो यहाँ बैठकर हर चीज़ को देख रहे हैं, परख रहे हैं। हालांकि गुरुग्राम जिला प्रशासन के अंतर्गत ये पूरा जिला स्तरीय कार्यक्रम किया जा रहा है और अनेकों जो स्टॉल यहाँ लगाई गई हैं, चाहे मसालों की स्टॉल की बात करें या गीता के सार की बात करें, गीता की बात करें या फिर हम इलेक्ट्रिक व्हीकलों की बात करें, हर तरीके से जो है अलग अलग स्टॉल लगाकर यहाँ लोगों को बतलाया जा रहा है कि हरियाणा ने क्या कुछ पाया है इन बीते वर्षों में और क्या कुछ पा सकता है ये हरियाणा। इसी चीज़ को लेकर ये पूरा अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव रखा गया, जिसके अंदर जिला स्तरीय कार्यक्रम गुरुग्राम में आयोजित किए गए हैं। और जो लोग हैं हम उनसे भी बात करने की इस बारे में कोशिश करेंगे और जो दुकानदार है जो कि जिन्होंने अपना स्टार्टअप शुरू किया है उन लोगों से भी हम बात करने की कोशिश करेंगे कि ऐसे महोत्सवों का कितना खास तौर पर असर पड़ता है लोगों पर, समाज पर, क्या फ़ायदा होता है ऐसे महोत्सवों का। हम बात करने की कोशिश करते हैं सभी से। ई व्हीकल की अगर हम बात करें तो प्रदेश सरकार पूरे तरीके से जोर शोर से ई व्हीकल की तरफ जोर दे रही है। इधर मोड़, प्रदेश सरकार जो है पूरे जोर तोड़ से ई व्हीकल पर जोर दे रही है। कहीं ना कहीं जो डीजल और पेट्रोल की अगर हम बात करें, महंगे होते दाम, कहीं ना कहीं प्रदर्शन, कहीं विरोध सरकारों का हो जाता है, मगर ऐसे में इलेक्ट्रिक व्हीकल की ओर जोर देने का सबसे बड़ा कारण है कि पर्यावरण जो है दूषित नहीं होता और जो आम आदमी है उसकी जेब पर ज़्यादा खर्च नहीं पड़ता और सुरक्षित रहकर, स्वच्छ रहकर, शुद्ध रहकर जो है वातावरण के बीच एक जगह से दूसरी जगह लोग आ जा सकते हैं। और ऐसी ही स्टॉल गीता महोत्सव के इस 3 दिवसीय प्रदर्शनी के दौरान गुरुग्राम में भी लगी है, जिसकी जानकारी हम जुटाने की कोशिश करेंगे। सर ना तो हम बात करने की कोशिश करते हैं, जिन्होंने स्टॉल लगाई उनसे भी बात करते हैं कि किस तरीके से क्या कुछ है। सर नाम बताइए अपना।
हाँ, मेरा नाम रामेश्वर सिंह है।
रामेश्वर सिंह जी, ये बताइए गीता महोत्सव में स्टॉल आपने लगाई है, ऐसे महोत्सव का क्या असर पड़ता है, क्या फ़ायदा होता है लोगों को, पहले तो ये बताइए।
बहुत अच्छी बात आपने पूछी है। गीता जयंती महोत्सव पर बहुत से लोग इस महोत्सव के का लाभ उठाने के लिए यहाँ आते हैं, क्योंकि गीता जयंती के ऊपर गीता जी का उपदेश और ये अंतर्राष्ट्रीय महोत्सव हर साल मनाते हैं, तो यहाँ आमजन बहुत संख्या में आता है। तो उस आमजन को गीता महोत्सव में शामिल करने और गीता जी का ज्ञान देने के साथ साथ सरकार द्वारा चलाई जा रही विभिन्न योजनाओं की भी जानकारी और उनसे परिचय करवाया जाए, तो ये एक अच्छा प्लेटफॉर्म है।
आप क्या देख रहे हैं यहाँ पर?
मैं नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा विभाग से मैं यहाँ प्रोजेक्ट ऑफिसर हूँ गुड़गांव में।
जी,
ये हमारे डिपार्टमेंट का स्टॉल है।
तो आपके डिपार्टमेंट का स्टॉल है। सर मुझे थोड़ा सा बताएं कि ये जो व्हीकल्स हैं, लोग लेने पे इंटरेस्टेड हैं इसको पूरा, लोगों का ई व्हीकल की तरफ जोर है, मगर इतना महंगी कीमतें क्यों रख देता है डिपार्टमेंट?
देखिए, अभी
इतनी महंगा होने की वजह से लोग जो है अपने कदम पीछे कर लेते हैं। जी बताइए।
आप सुनिए मेरी बात पूरी। ये व्हीकल हमने मैन्युफैक्चरर से डेमो के लिए, लोगों में अवेयरनेस जागृति क्रिएट करने के लिए यहाँ मंगवाई हैं कि लोग फॉसिल फ्यूल्स वाली यानी डीजल पेट्रोल के व्हीकल्स को छोड़ करके और इलेक्ट्रिक व्हीकल पर आएँ। तो अवेयरनेस क्रिएट करनी है, अभी जागृति लानी है। तो ये हम सेल नहीं कर रहे हैं इसको, यहाँ सरकार सेल नहीं कर रही इसको।
जी। लोग जो है ना, हम पत्रकार हैं और हमारा जो तात्पर्य है वो सीधे तौर पर ये है कि ठीक है, आपके डिपार्टमेंट ने एक प्रदर्शनी लगाई जागरूकता के लिए, जागरूक तो लोग हैं, लोग चाहते हैं इलेक्ट्रिक चलाएं, पेट्रोल से जेब कटती है वो बचाएं, मगर सवाल जो है वो ये उठ जाता है, ये व्यक्तिगत तौर पर आपसे सवाल नहीं है, ये सवाल है उस मानसिकता से जिसने प्रदर्शनी लगाई है।
आपका तात्पर्य बिल्कुल ठीक बात,
क्या आप प्रदर्शनी लगा सकते हो तो एक राय सरकार को भी दें कि या तो सब्सिडी की कीमत बढ़ाएं या फिर इन व्हीकलों को कुछ हाँ सब्सिडी दे।
सब्सिडी दें या इसकी कीमत कम करें, इस बात पर मैं आपको बताने जा रहा हूँ।
हाँ हाँ हाँ
अभी जल्दी ही हरियाणा सरकार द्वारा इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी लॉन्च करने की संभावना है।
जी जी
वो पॉलिसी लगभग तैयार है और उस पॉलिसी में ये प्रावधान आ रहे हैं।
जी
इससे पहले हम लोगों को थोड़ा सा जागरूक करना शुरू करें कि इलेक्ट्रिक व्हीकल आ रहे हैं, इनके लिए चार्जिंग स्टेशन भी चाहिएंगे, उसके लिए भी हरियाणा सरकार प्रोएक्टिवली काम कर रही है। पूरी स्टेट में मुख्य मुख्य मार्गों पर बड़े बड़े शहरों में चार्जिंग स्टेशन भी स्थापित किए जा रहे हैं। बहुत ही जल्दी काफ़ी सारे चार्जिंग स्टेशन पूरे हरियाणा में स्थापित होंगे। और जैसे ही हमारी इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी आ जाती है सरकार की, उसके बाद ये सब्सिडीज वाला जो चैप्टर है फिर तब शुरू होगा। इस समय हम, क्योंकि ये शुरुआत है, शुरुआत में हम लोगों को बता रहे हैं, और बहुत ही अच्छी मंशा है सरकार
जी बिल्कुल जी। नहीं, मंशा सरकार की वाकई वाकई बेहतरीन है। ई व्हीकल की ओर गौर देना, जोर देना कहीं ना कहीं बहुत बेहतरीन है। हम इस बात को हम भी मानते हैं, क्योंकि ई व्हीकल आएगा तो प्रदूषण जो, क्योंकि गुरुग्राम शहर में हम रहते हैं, यहाँ से पत्रकारिता करते हैं, यहाँ स्टॉल गीता महोत्सव यहाँ हुआ है, तो कहीं ना कहीं जो पोल्यूशन का जो लेवल था आपको मालूम है बीते दिनों में कैसा रहा, तो ये कहीं ना कहीं सहायक साबित होंगे।
की। एक बात बिल्कुल जी जी,
मगर सहायक कोई चीज़ तब साबित होती है जब जनता उसका समर्थन करे, उसकी जेब के अकॉर्डिंग हो।
उसकी जेब की पहुंच तक हो, उसकी जेब तक पहुंच हो,
अगर उसकी जेब पर असर नहीं पड़ता है जनता की ज़्यादा और अफोर्डेबल प्राइस में, तो ज़रूर स्विच करेगी जनता इसकी तरफ।
बिल्कुल ठीक बात है आपकी बात, ठीक, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं
और तो हमारे भी सरकार से ये अपील है कि अगर ई व्हीकल को घर घर तक पहुंचाना है तो कुछ ना कुछ ऐसा जरूर करना हो कि लोग अपने कदमों को पीछे करने की बजाय व्हीकल की तरफ दौड़ लगा दें, तो ऐसा करने पे कुछ असर होगा। उसके बाद कुछ और लोग
आप। थोड़ा सा दूसरे अन्य स्कीमों के बारे में भी आप आए हैं तो थोड़ा सा एक मैं आपको और भी बताना चाहूँगा हमारे विभाग की लोगों को थोड़ा सा।
चलो स्कीम जो है ई व्हीकल को लेकर उसमें हम जानकारी लेते हैं, बताइए।
हाँ, हरियाणा सरकार द्वारा कृषि क्षेत्र में सिंचाई के लिए किसानों को 75% सब्सिडी पर सोलर पंप की स्कीम चलाई जा रही है। और इसके साथ साथ जो घरों में लोगों के इन्वर्टर हैं, जिनकी बैटरी को चार्ज करने के लिए सोलर पैनल्स और एक कंट्रोलर के साथ एक पैकेज भी हम दे रहे हैं, वो भी हम सब्सिडी पे दे रहे हैं। जो घर का हमारा एक जो इन्वर्टर आम होता है उसको हम सोलर इन्वर्टर में परिवर्तित कर सकते हैं, उस पर भी हम 6,000 और 10,000 की दो तरह की सब्सिडी की हमारी स्कीम चल रही है, उसका भरपूर फ़ायदा लोग उठा सकते हैं।
ये स्कीम बहुत ही पॉपुलर है पूरे हरियाणा में और किसानों वाली जो हमारी सोलर पंप की स्कीम है वो भी पूरे हरियाणा में बहुत ही पॉपुलर स्कीम है। अभी 20,000 पंप की स्कीम हमारी और दोबारा से अभी लॉन्च हो रही है बहुत ही जल्दी।
धन्यवाद। तो देखा आपने किस तरीके के व्हीकल हैं। एक साइकिल है जो कि बैटरी से 35 किलोमीटर चलती है, एक साइकिल से बड़ी एक सेमी मोटरसाइकिल टाइप आप इसे मान सकते हैं, 70 किलोमीटर चलती है। ब्रांडिंग क्या है, किस कंपनी की है, मसला ये नहीं, मसला ये है कि जिस तरीके से प्रदेश में विरोध प्रदर्शन देखने को मिलते हैं बढ़ती डीजल की कीमतों से, पेट्रोल की कीमतों से, तो कहीं ना कहीं एक और ऑप्शन जो है लोगों के पास अभी व्हीकल का आने लगा है। सब्सिडी को लेकर भी एक कानून आने वाला है, सब्सिडी को लेकर एक नई स्कीम योजना आने वाली है। उसके बाद खैर तय हो पाएगा कि आखिर लोग जो है अपना रुख ई व्हीकल की तरफ करते हैं या फिर नहीं करते हैं। मैं और भी दुकानें आपको दिखाना चाहूँगा और स्टॉल आपको दिखाना चाहूँगा तमाम, चाहे हम कॉस्मेटिक की बात करें या फिर ये हरियाणा राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत जो एक स्टॉल यहाँ लगी है उसकी बात करें, तो तमाम जो स्टॉल यहाँ लगाई गई हैं सब। और नई किसान महिला सेल्फ हेल्प ग्रुप, जिसकी बात अक्सर चर्चाओं में रहती है, सेल्फ हेल्प ग्रुप की जो महिलाएं हैं जो कि अलग अलग क्षेत्र में जो है काम करती हैं, चाहे अचार बनाने की बात करें या फिर जो बिस्किट है, चाहे आंवले का मुरब्बा है, ऐसे तौर पर जो काम कर रही है महिला, कहीं ना कहीं एक हरियाणा की जो तस्वीर है, झलक है, वो इस पूरे महोत्सव के दौरान दिखाई गई है, जिसमें सीधे तौर पर बताया जा रहा है कि जो प्रदेश है वो किस तरीके से उन्नति कर रहा है, कितने कितने प्रकार के उद्योग प्रदेश के अंदर हैं, कितनी उन्नति और कर सकता है, लोगों ने क्या पाया है और क्या पा सकता है प्रदेश। इन्हीं सभी चीज़ों को बताने के लिए, दर्शाने के लिए, जागरूकता फैलाने के लिए ये गीता महोत्सव रखा गया है, जिसमें आकर के लोग तो काफ़ी खुश ही हैं, साथ में व्यापारियों को भी, नए स्टार्टअप करने वाले लोगों को भी, उन विभागों को भी एक जो सहारा मिल रहा है आगे बढ़ने का, लोगों तक जागरूकता फैलाने का और अपने मकसद में कामयाब होने का। गुरुग्राम से मोहित कुमार, पंजाब केसरी टीवी।